बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ Masala Bharay Karelay की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। पिछली वीडियो में मैंने कीमा करेले की रेसिपी दी थी। ये वीडियो मेरी बहुत पसंद की गई थी, तो काफ़ी रिक्वेस्ट आई है कि Masala Bharay Karelay की वीडियो भी आप हमें शेयर करें। तो आज मैं बना रही हूँ। मौसम बड़ा गर्म है अभी भी, तो करेले बहुत अच्छे मुझे मिल गए थे, तो मैंने कहा क्यों नहीं मैं आपके साथ Masala Bharay Karelay की रेसिपी शेयर करती हूँ। तो एक किलो मैंने करेले लिए थे, उन्हें अच्छे से धो के मैंने ऊपर से छील लिए थे और अंदर से मैंने बीज निकाल लिए थे। तो एक मैंने रखा था आपको दिखाने के लिए, जिस तरह मैंने ऊपर से छिलके उतारे हैं, ये देख सकते हैं आप। इस तरह भी आप उतार सकते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। छुरी से इस तरह भी उतार सकते हैं। दरमियान में मैं कट लगा लूँगी। छुरी से मैंने इस तरह से उतार लिए और अंदर से सारे बीज मैंने आराम आराम से निकाल लिए। छुरी की मदद से जितने निकलेंगे वो निकालेंगे। उसके बाद हम उंगली की मदद से इसे ऐसे निकाल लेंगे, सारे अंदर से साफ़ कर लेंगे इस तरह से। तो बीज को मैंने इस तरह से अलग कर लिया है और करेलों को भी मैंने अलग प्लेट में रख लिया था। अब इसे हम नमक लगा के रख देंगे एक घंटे के लिए। तो एक मैंने बड़ा बर्तन लूँगी, मैंने एक परात ले लिया है, इसमें मैं करेले रखूँगी, सारे करेले रख दूँगी। अब इसमें मैं वन टेबलस्पून भर के नमक का लगाऊँगी। चम्मच मेरे पास छोटा है इसलिए मैं दो डालूँगी। नमक को हाथ की मदद से अंदर बाहर अच्छे से लगा देंगे। करेलों को हमने एक साइड पे कर दिया। अब इसके नीचे एक कोई बर्तन रखेंगे। हमने परात को थोड़ा सा ऊंचा करके रखना है ताकि इसका जो पानी कड़वा है वो एक साइड पे हमारा निकल आएगा। इस तरह से हम ऊंचा करेंगे और इधर पानी निकल आएगा, ठीक है। अब हम दूसरी तरफ एक प्लेट लेंगे बड़ी वाली, ये बीज भी उसमें डाल देंगे और इसे भी हम नमक लगा कर रख देंगे। इन दोनों चीज़ों को हमने एक घंटे के लिए नमक लगा कर रख देना है और इसमें वन टीस्पून नमक डालेंगे और इसे भी इसी तरह हम ऊंची जगह पर रख के छोड़ देंगे एक घंटे के लिए। मसलेंगे थोड़ा सा ताकि बीजों को नमक लग जाए। इन्हें भी इस तरह रख लेंगे ऊंचा करके। एक घंटा हो गया तो आप देख सकते हैं इनका कड़वा पानी एक साइड पे निकल आया है। अब इसे हम वेस्ट कर देंगे, पानी को इस तरह से सिंक में डाल देंगे और नलके के नीचे रखेंगे। पानी से इन्हें अच्छे से धो लेंगे और मज़ीद जो इनका कड़वा पानी है वो निकाल लेंगे। तकरीबन एक से दो दफ़ा हम इसे धो लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं इनके अंदर से ग्रीन पानी निकला है, ये हम निकाल देंगे। तो इसी तरह दो बार हम और धो लेंगे तो इनका कड़वा पानी निकल जाएगा। पानी हमारा साफ़ हो गया है, इसे हम निकाल देंगे और एक हम स्ट्रेनर ले लेंगे। इस तरह से मैंने लिया है। अब हाथों की मदद से एक एक करेले को पकड़ेंगे और इसको दबाएंगे, इसके अंदर से मज़ीद जो पानी है वो निकल जाएगा। बाकी करेलों का भी पानी इसी तरह हम निकाल लेंगे। सारे करेलों का पानी निकाल के हाथों की मदद से स्ट्रेनर में डाल दिया मैंने। अब बीज लेंगे, वो भी डाल देंगे परात में, थोड़ा सा मसलेंगे और एक स्ट्रेनर ले लेंगे, उसमें डाल देंगे। मज़ीद पानी के नीचे इसको रख के मसलेंगे ताकि इसका पानी निकल जाए। और ये देख सकते हैं इसका पानी निकल गया है। अब हाथ वाली मसाले की डब्बी में डाल के इसको पीस लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर इसका मसाला हम रेडी करेंगे।
इसमें बीज डाल देंगे। बीजों को हम तकरीबन 10 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। हल्का सा इसमें कलर आ जाएगा तो इसको निकाल लेंगे। तो तेज़ आंच पे हमने इसको फ्राई नहीं करना, चम्मच को हमने हिलाते रहना है। ये कलर हमारा आ चुका है, अब इसे हम निकाल लेंगे। तो अब इसी कढ़ाई में 2 टेबलस्पून हम ऑयल और डाल देंगे। एक मैंने बड़े साइज़ का प्याज लिया था, उसे चॉप कर लिया था, इसे भी फ्राई कर लेंगे। इसे भी ज़्यादा कलर नहीं देना हमने, हल्का सा कलर देना है। तकरीबन 10 मिनट में ये तैयार हो जाएगा। प्याज़ों को कलर आ गया है। इसमें अब हम टमाटर डाल देंगे। 2 टमाटर मैंने लिए थे, उन्हें भी छोटा छोटा काट लिया था। मिक्स करेंगे। जो हमने बीजों को फ्राई किया था वो भी डाल देंगे। 4 हरी मिर्चें मैंने ली थी मोटी वाली, उन्हें मैंने चॉप कर लिया था, वो भी डाल देंगे। इसे मिक्स करेंगे। अब इसमें मसाले जो बाकी मैंने डालने हैं वो डालूँगी। 1 टेबलस्पून मैंने नमक का इस्तेमाल किया है, छोटा चम्मच इसलिए डबल जाएगा। 1 टेबलस्पून मैंने सुरख मिर्च पीसी हुई ली है, ये भी डबल जाएगी। हाफ़ टेबलस्पून धनिया डालूंगी पिसा हुआ। 1/4 टीस्पून मैं हल्दी डालूंगी। 1 टीस्पून साबुत ज़ीरा डालेंगे इसमें। मिक्स करने के बाद 2 मिनट के लिए इसे दम पे रख देंगे ताकि टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाए। 2 मिनट हो चुके हैं, टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब चम्मच की मदद से इसे मैश कर लेंगे। तो मसाला हमारा रेडी हो गया है। फ्लेम हमने बंद कर दी है। अब इसे ठंडा करेंगे। मसाला हमारा ठंडा हो चुका है। 4 टेबलस्पून मैंने सब्ज़ धनिया को चॉप करके रखा हुआ था, वो डाल देंगे। मिक्स करेंगे। करेलों के अंदर मसाले की फिलिंग कर लेंगे। मसाला अपनी मर्ज़ी से आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। तकरीबन 1 टेबलस्पून इसमें मसाला काफ़ी रहेगा। तो इसी तरह बाकी करेले भी हम फिल कर लेंगे। तो सारे करेले हमने फिल कर लिए हैं मसाले के साथ। तो इसको हमने कवर कैसे करना है, ऊपर से हमने लपेटना कैसे है। अक्सर लोगों को शिकायत होती है जब वो धागा लपेट के फ्राई करते हैं करेलों को तो धागा खुल जाता है। तो जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी आप उसी तरीके को फॉलो करें, कभी भी आपका धागा खुलेगा नहीं। सुई की मदद से हम इसके मुंह को सी लेंगे। बाकी सब करेलों को भी इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो एक कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है, तकरीबन मैंने 1.5 कप ऑयल डाला है, गर्म हो चुका है। इसमें हम करेले डाल देंगे। करेलों को हमने तकरीबन 10 मिनट के लिए ढक्कन दे के दम पे रख देना है। ये गल भी जाएंगे और रेडी भी हो जाएंगे, इनको कलर भी आ जाएगा। तो ये देख सकते हैं 10 मिनट के बाद मैंने देखा है इनका एक साइड से कलर आ चुका है। अब इसकी साइड चेंज कर देंगे। तो करेले हमारे रेडी हो चुके हैं दोनों तरफ से। अब इसे निकाल के प्लेट में रखेंगे। अंदर से इस तरह से हम इसका ऑयल निकाल देंगे। तो प्लेट में रखते जाएंगे। बाकियों को भी इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे। ज़बरदस्त मसाला करेले की रेसिपी हमारी तैयार हो चुकी है। दम के अंदर ही इसका छिलका भी गल जाता है और इसको कलर भी आ जाता है। तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर अच्छी से अच्छी रेसिपी आपको सबसे पहले मिले। तो अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।